नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए।
मंथली current affair के हमारे सेक्शन में आपने देखा होगा, हर बार हम लोग कुछ नए गवर्नमेंट स्कीम, कैंपेन्स, इनिशिएटिव, अभियानों के बारे में बात करते हैं। इनके बारे में हमारे एग्जाम में क्वेश्चंस भी बनते हैं। सारे इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव्स, कैंपेन, स्कीम्स आदि को हम लोग डिस्कस करेंगे। जो नई स्कीम्स आई हैं इस बार, ज़्यादातर तो आपको बजट और इकोनॉमिक सर्वे में देखने को मिलेंगी, बजट में मेनली। मार्च 2023 से लेकर पीछे जाते हुए हम लोग जून 2022 तक के सारे इंपॉर्टेंट अभियानों को, इनिशिएटिव्स को, स्टेट गवर्नमेंट के इनिशिएटिव्स को, कुछ इंटरनेशनल लेवल के ऑर्गेनाइजेशंस के इनिशिएटिव्स होते हैं, ऐसे सभी इनिशिएटिव्स को, कैंपेन्स को हम लोग कवर कर लेंगे। और ये एग्जाम के लिए ज़रूरी सेक्शन होता है। कम से कम दो से तीन क्वेश्चन आप मान के चलिए इससे पूछे जाते हैं हमारे प्रीलिम्स पेपर में। शुरुआत करते हैं, मार्च मंथ में आ जाते हैं। सबसे पहली समर्थ स्कीम 2023, मिनिस्ट्री का नाम इंपॉर्टेंट रहेगा, जहाँ जहाँ लिखा है मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल्स की स्कीम है। इसका उद्देश्य है कपड़ा मंत्रालय का एक मांग आधारित और प्लेसमेंट उन्मुख अम्ब्रेला स्किलिंग कार्यक्रम है। अवधि मार्च 2024 तक की है, ठीक है, मतलब एक वर्ष के लिए मिशन मोड में इसको करा जाएगा। लोगों को कपड़ा उद्योगों से जुड़ा कौशल ज्ञान लोगों को उपलब्ध कराया जाएगा। तो मेनली ये कौशल ज्ञान उपलब्ध कराने से एसोसिएटेड है, लेकिन कपड़े से जुड़े स्टेक होल्डर्स को, ठीक है, टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज के लोगों को स्किल नॉलेज डेवलपमेंट संबंधित है। पीएम मोदी जी कई बार अलग अलग राज्यों में विभिन्न तरह की योजनाओं का उद्घाटन करने जाते हैं। जो जरूरी फैक्ट है वो हम करेंगे। जैसे कर्नाटक विजिट था उनका मार्च में, तो उन्होंने बहुत सारी योजनाओं का शिला, मतलब शिलान्यास किया, लोकार्पण किया। तो 12 मार्च 2023 को हुबली धारवाड़ कर्नाटक में ये पाँच सौ, पंद्रह सौ सात मीटर लंबा ये सिद्धरूढ़ा महा स्वामी जी हुबाली स्टेशन को भी समर्पित किया देश को। भारत का और दुनिया का सबसे लंबा रेलवे स्टेशन भी अब बन चुका है। Guinness book of world record में इसको मान्यता मिल चुकी है। अभी तक हम मानते थे कि उत्तर प्रदेश में जो गोरखपुर प्लेटफॉर्म है, अब ये दूसरा सबसे लंबा माना जाएगा। सबसे लंबा है सिद्धरूढ़ा स्वामी जी हुबाली स्टेशन कर्नाटक में। केरल का एक कोल्लम जंक्शन थर्ड नंबर पर आ गया है। तो ये इंपॉर्टेंट अपडेट थी। इसके बाद हम आ जाएंगे एमडीए पर। सर्व दवा सेवन और मास ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन अभियान ministry of health and family welfare ने चलाया था। किस बीमारी के लिए, के लिए किस बीमारी को एलिमिनेट करने के लिए? फिलेरिया को या फिलेरियासिस को खत्म करने के लिए। ज़्यादातर जो फिलेरिया प्रभावित राज्य हैं, हैं वहाँ पर फिलेरिया रोधी दवाएं दी जाएंगी और फिलेरिया को भारत से एलिमिनेट करने का लक्ष्य रखा गया है 2027 तक का। मलेरिया का लक्ष्य क्या है, जल्दी से कमेंट करके बताइए, ठीक है।
आगे हम लोग पढ़ते हैं मिशन समुद्रयान। मिशन समुद्रयान अभी का नहीं है, अक्टूबर 2022 में शुरू किया गया था। इसका उद्देश्य है समुद्र की गहराई में छिपे खनिजों और गूढ़ रहस्यों का पता लगाने के लिए एक पनडुब्बी हम भेजेंगे। तो पनडुब्बी के बारे में बेसिकली न्यूज़ आई थी कि राष्ट्रीय महासागर प्रौद्योगिकी संस्थान जो है एन आई ओ टी चेन्नई, इन्होंने एक स्पेशल पनडुब्बी डेवलप की है जिसका नाम इन्होंने मत्स्य सिक्स थाउजेंड रखा है। मत्स्य सिक्स थाउजेंड का आशय है कि ये ऐसी पनडुब्बी होगी जो छः सौ, छः हज़ार मीटर डीप जा सकेगी, यानी छः किलोमीटर नीचे ओशन में जा सकेगी। एन आई ओ टी के हेड ने कहा है कि सब कुछ अगर ईश्वर ने चाहा तो 2024 के एंड तक हम समुद्रयान को लॉन्च कर देंगे, यानी पनडुब्बी को पानी में, समुद्र में 6000 मीटर नीचे ले जाएंगे। हिंडनबर्ग रिपोर्ट आई थी और काफ़ी इसमें जो है मीडियाबाजी हुई थी। तो सुप्रीम कोर्ट ने कमेटी बनाई छः सदस्यों की हिंडनबर्ग रिपोर्ट की जांच करने के लिए। इस जांच समिति की अध्यक्षता करेंगे रिटायर्ड जज एम ए सप्रे। तो एम ए सप्रे कमेटी किससे संबंधित है? To investigate into the Hindenburg report. ध्यान रखिएगा, M A Sapre committee investigate करेगी हिंडनबर्ग रिपोर्ट को। Amrit Bharat station scheme rail मंत्रालय ने अनाउंस किया है, फरवरी 2023 में शुरू की गई थी। उत्तर प्रदेश के एक सौ उनचास, बिहार के छियासी, उत्तराखंड के ग्यारह स्टेशन इसमें शामिल हैं। इसमें क्या होगा, स्टेशन का अपग्रेडेशन होगा या फिर मॉडर्नाइजेशन होगा। पूरे देश से बारह सौ पचहत्तर इंडियन रेलवे स्टेशन को इसके लिए चुना जाएगा। ठीक है, नई पेंशन योजना को लेकर आप जान रहे हैं लगातार जो सरकारी कर्मी हैं वो मांग कर रहे हैं कि इसको हटा करके पुरानी पेंशन व्यवस्था लागू की जाए। कई सारे राज्य कर भी चुके हैं, जैसे हिमाचल प्रदेश वगैरह जहाँ पे कांग्रेस की गवर्नमेंट है। तो टी वी सोमनाथन कमेटी सृजित की गई है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा। ये फाइनेंस सेक्रेटरी हैं इस समय श्री टी वी सोमनाथन, ये देखेंगे कि कैसे न्यू पेंशन स्कीम में कुछ सुधार की जा सकते हैं क्या। निर्मला सीतारमण जी ने जैसे बयान दिया था कि हम नई पेंशन योजना को यहाँ पे देख रहे हैं कि किस तरीके से जो एम्प्लॉयज़ की मांग है उसको भी पूरा कर सकें और हमारे खजाने पर भी बहुत बुरा प्रभाव उसका ना पड़े। ठीक है, तो इसको देखते हुए नई पेंशन योजना की समीक्षा करने के लिए या फिर ओवरऑल हमारे पेंशन सिस्टम को स्टडी करने के लिए जो कमेटी बनी है वो है टी वी सोमनाथन कमेटी। अभी फाइव जी पूरी तरीके से इंडिया में रोल आउट नहीं हुआ है, लेकिन इंडिया का सिक्स जी विजन डॉक्यूमेंट जो है पीएम मोदी जी ने इसको अनाउंस कर दिया था बाईस मार्च को। तो सिक्स जी टेक्नोलॉजी शुरू करने का लक्ष्य रखा गया है 2030 तक और ये इसका विजन डॉक्यूमेंट जारी कर दिया गया है। इसके साथ ही विज्ञान भवन में एक कार्यक्रम आयोजित हुआ था। इसमें अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ का नया क्षेत्रीय कार्यालय जो कि नई दिल्ली में सेटअप किया गया है और इनोवेशन सेंटर, उसका उद्घाटन भी पीएम मोदी जी ने किया था। तो अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ का जो साउथ एशिया का कार्यालय है वो कहाँ पे सेटअप किया गया है? दिल्ली में, ये भी ध्यान रखिएगा। आगे हम लोग पढ़ेंगे पीएम मित्र योजना। पीएम मित्र योजना के बारे में आप सुन रहे हैं लास्ट बजट से। इसका फुल फॉर्म है mega integrated textile regions and apparel park. सत्रह मार्च 2023 से सात राज्यों के सात शहरों में शुरू कर दिया गया है कि अप्रैल पार्क बनेंगे। कहाँ बनेंगे? जैसे उत्तर प्रदेश में हरदोई और लखनऊ के बीच बनेगा। अब देखिए इसमें उत्तर प्रदेश में एग्जाम में पूछेंगे तो जरूर खेल करेंगे इसमें, या तो हरदोई ऑप्शन में होगा या तो लखनऊ होगा, जो भी आपको ऑप्शन में दिखाई दे नज़दीक वही करिएगा। अगर दोनों ऑप्शन में हो तो मैं आपको बता दूँ आप लखनऊ लगाएंगे। तो हरदोई लखनऊ के बीच उत्तर प्रदेश में, धार मध्य प्रदेश में, नवसारी गुजरात में और अमरावती महाराष्ट्र में, कुलबर्गी कर्नाटक में, वारंगल तेलंगाना में, विरुधनगर तमिलनाडु में, सात राज्यों में सात शहरों में ये apparel park PM Mitra scheme के तहत अप्रूव कर दिए गए हैं। इसके बाद MSME competitiveness scheme, Narayan Rane ने यहाँ पे कहा था कि लीन स्कीम जो है जारी की गई है 10 मार्च 2023 से। इसका उद्देश्य क्या है कि इसका उद्देश्य एक रोड मैप तैयार करना है ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस क्रिएट करने के लिए एमएसएमई ऑफ इंडिया के लिए। उद्देश्य भारत के एमएसएमई के लिए वैश्विक प्रतिस्पर्धा, प्रतिस्पर्धात्मकता का एक रोड मैप तैयार करना है। ज़्यादा कुछ नहीं पता है, लेकिन ये है कि एमएसएमई कॉम्पिटिटिवनेस पर आधारित ये वैक्सीन है। <laughs> ये एक स्कीम है, नॉट वैक्सीन. राज्यों की योजनाएं समिति आदि देख लेते हैं। हिमाचल प्रदेश द्वारा इलेक्ट्रिक बसों के लिए एक इनिशिएटिव शुरू किया गया है। नई सरकार वहाँ पर जो बनी है चीफ मिनिस्टर सुखविंदर सुक्खू की, उन्होंने बजट पेश किया था। ये कहा था कि हिमाचल प्रदेश पहला ऐसा राज्य होगा देश का जो कि 50 लाख की सब्सिडी यहाँ पर प्राइवेट ऑपरेटर्स को प्रदान करेगा इलेक्ट्रिक बसेस के परचेज के लिए। लाडली बहना योजना ये है women and child development department government of Madhya Pradesh की। मोटे तौर पर इसका उद्देश्य महिलाओं का आर्थिक स्वावलंबन है, उनके स्वास्थ्य और पोषण के स्तर में सुधार करना है, परिवार के निर्णयों में उनकी भूमिका सुदृढ़ करना है। तो विमेन डेवलपमेंट से संबंधित है लाडली बहना स्कीम। मुख्यमंत्री बाल उदय योजना, ये गवर्नमेंट ऑफ छत्तीसगढ़ की स्कीम है। बाल देखरेख संस्थाओं से बाहर जाने वाले बाल बालिकाओं के पुनर्वास हेतु इस योजना को शुरू किया गया है। तो चाइल्ड रिहेबिलेशन स्कीम है ये। इसके बाद मुख्यमंत्री ट्री स्टेट स्कीम आई, basically एफॉरेस्टेशन से वनीकरण संबंधित है। ये गवर्नमेंट स्कीम है गवर्नमेंट ऑफ छत्तीसगढ़ की। आ जाएंगे फरवरी मंथ पर national campaign one week one laboratory यहाँ पर अनाउंस की गई थी मिनिस्ट्री ऑफ साइंस टेक्नोलॉजी की तरफ से। इसमें छः से सोलह फरवरी तक वन वीक वन लैब अभियान चलाया गया था। हमारे यहाँ का जो साइंस और टेक्नोलॉजी का इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके बारे में अवेयरनेस क्रिएट की जाए, हमने क्या क्या उपलब्धियाँ हासिल कर ली हैं इसके बारे में ये सब बताया गया था। सेव वेटलैंड स्कीम ये ministry of environment forest and climate change ने इसको शुरू किया था गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत के साथ मिलकर के भूपेंद्र यादव जो कि हमारे एनवायरनमेंट मिनिस्टर मिनिस्टर हैं इस समय, उन्होंने शुरू किया था। नाम से पता चल रहा है कैंपेन है वेटलैंड्स को इसके संरक्षण के लिए, उसके कंजर्वेशन के प्रति अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए। विजिट इंडिया 2023 कैंपेन ये मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म की स्कीम है जिससे टूरिज्म को भारत में प्रमोट किया जा सके। उन्होंने इस कैंपेन का एक लोगो भी जारी किया है जो मतलब नमस्ते की छवि में दिखाया जा रहा है दोनों हाथों को जोड़ करके। इसके बाद S T E M education programme, ये सॉल्वे नामक एक साइंस सोल्यूशंस कंपनी है और यूनेस्को ने मिलकर के चलाया है, जिससे ये इंडिया, इंडोनेशिया और साउथ कोरिया में एस टी ई एम को प्रमोट करेंगे। एस टी ई एम मतलब साइंस टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स। और इस इनके प्रोग्राम की थीम है sustainable life for a planet. तो सॉल्वे और यूनेस्को के द्वारा S T E M education programme के लिए किन कंट्रीज़ को चुना गया है? साउथ कोरिया को, इंडिया को और इंडोनेशिया को। ये एग्जाम पूछ सकते हैं भाई, ठीक है। South Korea, Indonesia, India. Mishti scheme announce हुई थी बजट में, इसके बारे में वैसे आपको बजट में ज़्यादा मिल जाएगा देखने को, लेकिन इस पर कुल मिलाकर एक ये कन्वर्जेंस प्रोग्राम है। इसका मतलब होता है दो तीन मंत्रालय साथ आकर के एक लक्ष्य को पूरा करेंगे। कन्वर्जेंस बिटवीन, ये कन्वर्जेंस देखने को मिलेगा आपको मनरेगा के बीच और कैंपा फंड्स के बीच, जिनको कोर्ट ऑर्डर 2002 के बाद 2004 में शुरू कर दिया गया था। मनरेगा और कैंपा फंड्स और अदर सोर्सेज को एक साथ ला करके इसमें क्या हमको करना है, मैंग्रोव कंजर्वेशन करना है। दिस एम क्या है, मेन एम है इसका intensive afforestation of coastal mangrove forest.
मिस्टी का फुल फॉर्म जरूर देखेंगे हम लोग, mangrove initiative for shoreline habitats and tangible incomes. Digital competitiveness act के ड्राफ्ट में सजेशन देने के लिए जो 16 सदस्यों की कमेटी बनी है उनकी अध्यक्षता कौन कर रहे हैं? श्री मनोज गोविल। मनोज गोविल कमेटी संबंधित है for digital drafting of digital competition act. Digital competition act संबंधित जो समिति है उसकी अध्यक्षता कर रहे हैं Shri Manoj Govil. Sunni dam hydro electric project को अप्रूव कर दिया था cabinet committee of economic affairs ने। इसकी स्थापना होगी हिमाचल प्रदेश में, इस नदी पर, सतलज रिवर सिस्टम पर। अनाउंसमेंट ऑफ प्रधानमंत्री विश्वकर्मा कौशल सम्मान पीएम विकास स्कीम आपको पता है बजट में अनाउंस की गई थी और इसको कहा जा रहा है प्रधानमंत्री विश्वकर्मा कौशल सम्मान योजना। इसका लाभार्थी कौन होगा? लाभार्थी होंगे यहाँ पे कुछ आर्टिसंस, सुनार, बढ़ई, मूर्तिकार, लोहार, कुम्हार जैसे पारंपरिक कारीगर हमारे यहाँ के, हमारे देश की जो पारंपरिक कलाओं है उसके कारीगर इसका लाभ उठा सकते हैं। महिलाओं और हाशिए के वर्ग से जुड़े लोग भी इसका लाभ लेंगे। इसका उद्देश्य क्या है? To enhance the capabilities of artisans and craftsman across the country by providing skill training, technology and financial support. तो टेक्नोलॉजिकल सपोर्ट भी मिलेगा, स्किल ट्रेनिंग भी होगी और फाइनेंशियल सपोर्ट भी मिलेगा। तो इसमें जो है इस पीएम विकास को एमएसएमई वैल्यू चेन से जोड़ने का प्रयास किया जाएगा। आगे हम लोग बढ़ेंगे, यूरोपीय व्यापार संघ और प्रौद्योगिकी परिषद के अंतर्गत तीन कार्य समूहों का गठन, formation of three working groups under European Union Trade and Technology Council. 2022 अप्रैल में आपको याद होगा भारत यात्रा पर आई थी यूरोपियन आयोग की अध्यक्षा अर्सला वॉन डर लेयन और प्रधानमंत्री मोदी जी के साथ उन्होंने इस टीटीसी की शुरुआत की थी, यानी ट्रेड एंड टेक्नोलॉजी काउंसिल। तो ट्रेड और टेक्नोलॉजी में भारत यहाँ पर समझौता एक तरीके से किए हुए है यूरोपियन यूनियन के साथ। उसके बाद pay as you drive insurance policy New India Assurance company की है। इसमें ये कह रहे हैं कि जितना प्रीमियम आपको देना पड़ता है अपना इंश्योरेंस रिन्यू करने के लिए वो उतना ही होगा जितना आप व्हीकल को यूज़ करेंगे। पहले ऐसा नहीं होता था, पहले जो है व्हीकल देखा जाता था कितना पुराना है, अब ये देखा जाएगा कि व्हीकल कितने किलोमीटर चला है। तो ये थोड़ा सा है, कभी-कभी ये सब चीज़ें पूछ लेते हैं। Pay as you drive insurance policy scheme किसकी है? न्यू इंडिया इंश्योरेंस कंपनी की। ये त्रिपक्षीय कॉपरेशन इनिशिएटिव, त्रिपक्षीय सहयोग पहल, ये यूएई, फ्रांस और भारत की बड़ा चर्चा में थी और भारत की अध्यक्षता में जो जी ट्वेंटी हो रहा है, साथ ही संयुक्त अरब अमीरात में जो इस साल सी ओ पी ट्वेंटी एट होने वाला है, उसी के क्रम में जो कार्यक्रम होंगे उसमें भारत फ्रांस और यूएई के साथ समन्वय करने वाला है। ये जो कॉपरेशन होगा ये आर्थिक होगा, प्रौद्योगिकी पर आधारित होगा और सोशल पॉलिसी पर भी आधारित होगा। क्रिटिकल एंड इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ को लेकर यूएस और इंडिया के बीच यहाँ पे समझौता हुआ है। भारत से कंडक्टर, अंतरिक्ष, फाइव जी टैलेंट जैसे रक्षात्मक नवाचारों पे सहयोग करेगा अमेरिका के साथ। जल जन अभियान मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति का है। राजस्थान के सिरोही जिले के आबू रोड में ब्रह्म कुमारी ईश्वरी संस्थान से प्रधानमंत्री मोदी जी ने इसको शुरू किया है। इसका उद्देश्य क्या है? To motivate people to plant trees, लोग पौधे लगाएं और वाटर को कंजर्व करें वह वाटर हार्वेस्टिंग के थ्रू।
Millets international initiative for research and awareness, Hyderabad स्थित भारतीय मोटा अनाज अनुसंधान संस्थान इस पहल को तकनीकी सहायता प्रदान करने वाला है। इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स मनाया जा रहा है साल भर से 2023 में, आपको पता होगा। भारत ने इसी मतलब इसी से सीड मनी की अवधारणा को पेश किया है। सीड मनी ये इनिशिएटिव फोकस करेगा रिसर्च एक्टिविटीज़ पर, कोर सीरियल्स के बारे में, और जिससे इनकी प्रोडक्टिविटी बढ़ाई जा सके। नमस्ते स्कीम के बारे में बात कर रहे हैं, ये वैसे चर्चा में रहा था लास्ट ईयर भी, लेकिन नमस्ते आपको पता होना चाहिए कि ministry of housing and urban affairs, ministry of social justice and empowerment की जॉइंट स्कीम है, इसके लिए पैसे भी अप्रूव हो गए हैं। नमस्ते का जो मतलब फुल फॉर्म है उसी से आप समझ जाएंगे योजना है क्या। National action for mechanised sanitation ecosystem, mechanised sanitation ecosystem develop करना है, जिससे गहरे सीवर में उतरने से उसकी गैस को अपने अंदर लेने से कई सारे सैनिटेशन वर्कर पूर्व में अपनी जान गंवा चुके हैं, आपको पता होगा। तो इस तरीके से पूरी तरीके से मैनुअल क्लीनिंग को एलिमिनेट करने का लक्ष्य है और पूरी तरीके से मैकेनाइज्ड क्लीनिंग प्रैक्टिस को अपनाने का लक्ष्य है, जिससे कोई भी सैनिटेशन वर्कर अपने कर्तव्य के, के दौरान, मतलब अपने कार्य करने के दौरान अपनी जान को जोखिम में न डाले। जैसे एक रोबोट भी अभी बनाया गया था आईआईटी मद्रास के द्वारा सेप्टिक टैंक की सफाई के लिए, हमने आपको बताया। मरीन स्पेशल प्लानिंग फ्रेमवर्क, ये भारत और नॉर्वे का फ्रेमवर्क है। 2019 में एक इंडो नॉर्वे ओशन इनिशिएटिव लिया गया था इन दोनों कंट्रीज़ के बीच, उसके तहत इसको शुरू किया गया है। इसका उद्देश्य पारिस्थितिकी उद्देश्यों और सामाजिक उद्देश्यों के लिए जो है समुद्री क्षेत्रों में स्थान आवंटित करने की प्रक्रिया, इसी को समुद्री स्थानिक योजना संरचना कहा जा रहा है। मतलब मरीन स्पेशल प्लानिंग फ्रेमवर्क, जैसे नाम से पता चल रहा है, एलोकेट इकोनॉमिक, एलोकेट यहाँ पे क्या करने वाले हैं, मनी नहीं, एलोकेट यहाँ पर करने वाले हैं marine areas for human activities and for the purpose of ecological, ecological purpose, social purpose के लिए मरीन एरियाज को एलोकेट करने का योजना है, space in marine areas. Indo Norway का इनिशिएटिव है। बढ़ते हम लोग आगे। पीएम प्रणाम स्कीम में चर्चा में थी। अब देखिए पीएम प्रणाम का जो फुल फॉर्म है, ये पहले कुछ और बताया गया था, अब कुछ और बता रहे हैं। मेरे हिसाब से आप दोनों ही लर्न कर लीजिए। PM promotion of alternate nutrients for agriculture management योजना, या ये कह लें, ये आपके सामने फुल फॉर्म दिया जा सकता है कि programme for restoration awareness nourishment and amelioration of mother earth. तो दोनों ही आप याद कर लीजिए, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। अब देखिए ये जो फुल फॉर्म बताया गया था सितंबर 2022 की न्यूज़ में, ये फुल फॉर्म निर्मला सीतारमण जी ने बजट में बताया है। आ, स्कीम का नाम सेम है, ऑब्जेक्टिव भी सेम है, केमिकल फर्टिलाइजर्स को रिड्यूस करना और आ, पूरी तरीके से हमको ऑल्टरनेटिव फर्टिलाइज़र यूज़ करना है, जिससे केमिकल्स के यूज़ को बैलेंस किया जा सके, ग्रीन ग्रोथ हो सके और निगेटिव ग्रोथ जो एनवायरनमेंट पर पड़ता है केमिकल फर्टिलाइजर्स या फिर केमिकल का यूज़ से उसको कम किया जा सके। तो दोनों ही फुल फॉर्म एक बार आप देख लीजिएगा। उद्देश्य कुल मिलाकर यही है कि केमिकल फर्टिलाइजर्स को के उपयोग को कम किया जाए, ठीक है। उपयोग को कम किया जाने का मतलब ये है कि यहाँ पर बायो फर्टिलाइजर्स को प्रमोट करना चाहते हैं।
अमृत धरोहर योजना अनाउंस की गई है बजट 2023-24 में एक फेब को। 2023 में इसका उद्देश्य अगले तीन वर्षों में, ध्यान रखिएगा टाइमलाइन इंपॉर्टेंट है, तीन वर्षों में आर्द्र भूमि के उपयोग को प्रोत्साहित करना, जैव विविधता, कार्बन स्टॉक, इको टूरिज्म के अवसरों, स्थानीय समुदायों का आय सृजन में वृद्धि करना, ये उद्देश्य है। तो वेटलैंड कंजर्वेशन और प्रिजर्वेशन से एसोसिएटेड है अमृत धरोहर। ग्रीन ग्रोथ का जो टारगेट अचीव करना है, जिसके बारे में निर्मला सीतारमण जी ने बताया था, उसी का एक ये सोपान है अमृत धरोहर। इसमें मिष्टी भी शामिल है, इसमें अन्य स्कीमें भी शामिल है। प्रोजेक्ट एलोरा ये माइक्रोसॉफ्ट रिसर्च टीम का था। इन्होंने तीन भाषाओं गोंडी, मुंडारी और इदु मिश्मी पर ध्यान केंद्रित किया है। गोंडी भाषा एक दक्षिण मध्य द्रविड़ भाषा है। उर्दू के अलावा गोंडी लिपि शायद ऐसी है देश में जो एकमात्र दाएं से बाएं ओर लिखी जाती है, जिनको पता ना हो। तो इस परियोजना का उद्देश्य क्या है? शोधकर्ता इन भारतीय भाषाओं के लिए एक डिजिटल इकोसिस्टम बनाना चाहते हैं, ठीक है, जिससे ऑनलाइन उपस्थिति इनकी प्राप्त की जा सके। ये जो भाषा मैंने नाम ली, इनका वैसे भी साहित्य उपलब्ध नहीं है, इसका ऑनलाइन प्रेजेंस बनाने के लिए प्रोजेक्ट एलोरा चलाया है माइक्रोसॉफ्ट रिसर्च टीम ने। इंडियन आर्मी कई सारे योजनाएं चलाता रहता है, जैसे ऑपरेशन सद्भावना जो है, इसका उद्देश्य क्या है? लद्दाख क्षेत्र में स्कूल्स खोलना। आर्मी गुडविल स्कूल खोले गए हैं जिसमें कई सारे बच्चे पढ़ रहे हैं, बाईस सौ से अधिक बच्चे पढ़ रहे हैं। जैसे आपको याद होगा बहुत पहले ऑपरेशन माँ एक चलाया गया था आतंकियों को या फिर कह सकते हैं भटके हुए यूथ को वापस रास्ते पर लाने के लिए, ठीक है। तो ये कुछ चलाता रहता है हमारा आर्मी। ऑपरेशन सद्भावना बच्चों को एजुकेशन प्रोवाइड करने से एसोसिएटेड है। और बात कर लेते हैं राज्य की योजनाओं में, मुख्यमंत्री विरासत झरोखा योजना और मुख्यमंत्री धरोहर दर्शन योजना। ये कहाँ की स्कीम है? गवर्नमेंट ऑफ छत्तीसगढ़ की। उत्तर भारत की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सौर ऊर्जा परियोजना का उद्घाटन कहाँ पे किया जाएगा? North India largest floating solar power project का उद्घाटन किया जा चुका है। एक्चुअली पंजाब के गवर्नर बनो बनवारी लाल पुरोहित ने कर दिया है तेईस जनवरी को। कहाँ पे? धनास झील में, चंडीगढ़ में। चंडीगढ़ में North India largest floating solar power project जो है ये शुरू किया जा चुका है, आपको ध्यान रखना है। North India first ever nuclear power plant ये कब बनेगा, मतलब कहाँ बनेगा? ये बनेगा फतेहाबाद डिस्ट्रिक्ट हरियाणा में, और जो पॉपुलर नेम लिया जा रहा है इसका वो गोरखपुर विलेज है, तो ये ध्यान रखना है आपको। ये भी पूछा जा सकता है, वैसे वन लाइनर में ये सब हम कराएंगे ही आपको। पुदुमई पेन छात्रवृत्ति योजना ये गवर्नमेंट ऑफ तमिलनाडु की है, और पीएम श्री स्कूल योजना को लागू करने का निर्णय गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र ने लिया था, ये चर्चा में आया था। मुख्यमंत्री अंत्योदय निःशुल्क गैस रिफिल योजना ये उत्तराखंड की है। तो उज्ज्वला सिलेंडर्स जो मिले हुए हैं लोगों को, उसके फ्री रिफिल के लिए जो अंत्योदय परिवार हैं उनके लिए चलाया गया था गवर्नमेंट ऑफ उत्तराखंड के द्वारा Antyodaya free gas refill scheme. तो आ जाते हैं हम लोग जनवरी मंथ पर। मांगदेछू जल विद्युत परियोजना 2019 का पेपर किसी ने दिया होगा यूपीपीएससी का, तो आपको याद होगा, इसके बारे में पूछा गया था। ये भारत और भूटान की संयुक्त योजना है। लोटे शेरिंग के साथ 2019 में संयुक्त रूप से उद्घाटन किया गया था, पीएम मोदी जी ने किया था। अभी पूरी हो गई परियोजना, भूटान के ड्रग ग्रीन पावर कॉरपोरेशन को ये सौंप दी गई योजना।
आगे बढ़ रहे हैं हम लोग national urban technology mission. National urban technology mission के बारे में बात की जा रही है कि पाँच वर्षों के लिए पंद्रह हज़ार करोड़ रुपयों के वैसे ये मिशन चलाया जाएगा। Ministry of housing and urban affairs का है, ठीक है। इसमें टेक्निकल इम्प्रूवमेंट और बहुत सारी सर्विसेज पर काम किया जा रहा है, का किया जाएगा। चार साढ़े चार हज़ार से अधिक म्यूनिसिपल सर्विसेज इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पर क्रिएट किया जाएगा। नगर पालिका सेवाओं बुनियादी संरचना में तकनीकी सुधार के लिए मिशन की शुरुआत की गई है। ज़्यादा कोई डिटेल्स अभी बताई नहीं गई है इसके बारे में। प्रज्वला चैलेंज ये है union ministry of rural development का। दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन ने प्रज्वला चैलेंज लॉन्च किया था। तो प्रज्वला चैलेंज किस स्कीम के अंतर्गत है? दीनदयाल योजना नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन के अंतर्गत, एन आर एल एम के अंतर्गत। भारत बांग्लादेश मैत्री पाइपलाइन योजना 2023 फरवरी में इसे चालू करने का लक्ष्य रखा था। भारत से डीजल आयात करने के लिए 131.5 किलोमीटर लंबी पाइपलाइन का निर्माण किया जाएगा। पाइपलाइन की लेंथ मायने रखती है, फैक्ट पूछ सकते हैं। इसमें बहुत बड़ा हिस्सा रहेगा बांग्लादेश में, 126.5 किलोमीटर, 105 किलोमीटर भारत में रहेगा ये। इस पाइपलाइन के जरिए फ्यूल ट्रांसपोर्ट किया जाएगा। असम बेस्ड नुमालीगढ़ रिफाइनरी लिमिटेड की मार्केटिंग टर्मिनल जो कि सिलीगुड़ी वेस्ट बंगाल में है, वहाँ से लेकर के ये बांग्लादेश पेट्रोलियम कॉरपोरेशन का जो पार्वतीपुर डिपॉट है वहाँ तक ये तेल लेकर के जाएगा। तो तेल का ट्रांसपोर्ट कहाँ पर होगा? सिलीगुड़ी से पार्वतीपुर की तरफ। सिलीगुड़ी भारत में, पार्वतीपुर बांग्लादेश में। एक सौ इकतीस दशमलव पाँच किलोमीटर लंबी पाइपलाइन है, ध्यान रखिएगा। Young professional scheme India UK ने यूके ने बेसिकली लॉन्च किया था। भारतीय नागरिक यूके में दो साल तक रहने और काम करने की अनुमति यहाँ पर पा सकते हैं बिना किसी स्पॉन्सर के, ये बताया गया था यहाँ। तो ब्रिटेन ने कई देशों के साथ ये स्कीम चला रखी है। ऑस्ट्रेलिया के लोगों के लिए, Japan, Taiwan, Iceland, San Marino, South Korea, Hong Kong, New Zealand आदि के लिए। तो भारत के लिए भी इन्होंने ओपन कर दिया है यंग प्रोफेशनल स्कीम। आगे बढ़ते हैं हम लोग। नई इंटीग्रेटेड फूड सिक्योरिटी स्कीम प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना जो कि चल रही है लॉकडाउन के समय से आपको पता है। तो इसमें क्या कह दिया है कि जितने भी ऐसे लाभार्थी हैं जो सेम तरीके की योजनाओं का लाभ ले रहे हैं, जैसे अन्नदाता आय योजना के तहत और साथ ही साथ प्राथमिक घरेलू लाभार्थी जो हैं नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत जो राशन पाने के पात्र हैं, तो इस इंटीग्रेटेड योजना का नाम प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना जो कि पहले से था, इसको कर दिया गया है कि अब टोटल जो राशन के लाभार्थी हैं वो इसी एक योजना के तहत राशन लेंगे। नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 के प्रभावी और एक समान कार्यान्वयन के लिए जो पहले से खाद्य योजना चल रही थी, खाद्य वितरण योजना, उनका समन्वय कर दिया गया है और एक योजना बना दी गई है। बाकी आप जल्दी से कमेंट करके बताइए कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना किस वर्ष आई थी। आसान है चुनना, 2020 में आई थी, 2021 में आई थी कि 2022 में आई थी, जल्दी से कमेंट करके बताएंगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग। Rising India through spiritual empowerment, RISE scheme, rising India through spiritual empowerment, तीन जनवरी 2023 को भारत की राष्ट्रपति जी ने राजस्थान के माउंट आबू में ब्रह्म कुमारी के द्वारा आयोजित राइज अभियान का शुभारंभ किया है। बेसिकली एक कैंपेन है, स्कीम नहीं है। तो जैसे ब्रह्म कुमारी काम करती हैं, आपको पता होगा आध्यात्मिक सशक्तिकरण का काम करती हैं, तो कैसे जो है मानव जीवन में उनका ये विज़न आध्यात्मिक सशक्तिकरण का कैसे काम आ सकता है, इसके, इसको लेकर ये कैंपेन है। India first green hydrogen blending project NTPC limited का कवास सूरत में अपने टाउनशिप के PNG piped natural gas network में भारत का पहला ग्रीन हाइड्रोजन ब्लेंडिंग ऑपरेशन शुरू कर दिया है। तो India first green hydrogen blending project कहाँ पे शुरू किया गया है? कवास गुजरात में। तो भारत ऐसा तीसरा देश देश बन गया जिसके पास ग्रीन हाइड्रोजन ब्लेंडिंग प्रोजेक्ट है। इससे पहले ब्रिटेन, जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया के पास ये ऐसा उद्यम था। इसके बाद आ जाते हैं electronic supreme court reports project, E S C R project. तो ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने अनाउंस किया था हमारे चीफ जस्टिस ने कि इससे क्या होगा कि जनता को करीब चौंतीस हज़ार जो डिसीजन है सुप्रीम कोर्ट के उनका एक्सेस मिल जाएगा, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। ठीक है, ये है। नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन के बारे में आपको पता होना चाहिए, मंजूरी इसको दे दी गई है। इसका प्रारंभिक परिव्यय लगभग बीस हज़ार करोड़ रुपए यानी कि उन्नीस हज़ार सात सात सौ चौवालीस करोड़ रुपए का होगा। और इसका उद्देश्य क्या है कि हमको प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ानी है पाँच मिलियन मीट्रिक टन तक हाइड्रोजन की, किस ईयर तक? बाय द ईयर 2030। ये मेजर दो चीज़ें आप जरूर ध्यान रखिए नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन के बारे में। इंडिया वाटरवेज प्रोजेक्ट अनवेल किए थे मोदी जी ने, और गंगा विलास नामक जो अब तक का सबसे लंबा रिवर क्रूज था उसको भी हरी झंडी दिखाई गई थी, कहाँ पर? वाराणसी से। ठीक है, और टेंट सिटी का कार्यक्रम भी वाराणसी में कंडक्ट हुआ था। उत्कर्ष 2.0 ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का ये पहला संस्करण इसका 2019 और वर्ष 2022 की अवधि के लिए ये था। अब नया ये उत्कर्ष 2.0 ये क्या है? Adoption of AI and machine learning power tools for data analysis and information gathering. Utkarsh 2.0 मतलब यही है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अपने रिसोर्सेज को इंप्रूव करना चाहता है, नई नई टेक्नोलॉजीज़ को इंप्लीमेंट करना चाहता है, तो उसके लिए ये लोग अपना इनिशिएटिव चलाते रहते हैं। जैसे उत्कर्ष था 2019 से 2022 तक के लिए, अब उत्कर्ष 2.0 आया है, ये नई चीज़ें अब इंप्लीमेंट करना चाहते हैं जैसे कि एआई और machine learning. Wrestling federation of India के जो प्रेसिडेंट थे ब्रजभूषण शरण सिंह, इन पर गंभीर आरोप लगाए थे विमेन रेसलर्स ने। ठीक है, तो उसकी जांच करने के लिए एक कमेटी बनाई गई थी। उस जांच कमेटी की में में कौन कौन शामिल है? मैरी कॉम, डोला बनर्जी, अलकना अलकानंद अशोक, योगेश्वर दत्त, सहदेव यादव और दो एडवोकेट मेंबर हैं। तो ये कमेटी ये जांच करने वाली थी कि जो रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के प्रेसिडेंट ब्रजभूषण शरण सिंह थे उन्होंने कुछ गलती की या फिर नहीं। आयुर्स्वस्थ योजना मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने चलाई थी। इस योजना के तहत कोई संगठन या संस्थान को अधिकतम तीन वर्ष की अवधि के लिए दस करोड़ रुपए का धन स्वीकृत किया जा सकता था। बहुत सारी उनकी एलिजिबिलिटी को देखते हुए कि वो मतलब आयुष के क्षेत्र में स्वास्थ्य को अगर प्रमोट करते हैं तो। तो आयुष स्वास्थ्य योजना संगठन के लिए बेसिकली, किसी इंडिविजुअल के लिए नहीं, नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। कुछ ऐसा कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन आयोग बना देता है कई बार। कई बार आपको लगता है कि चलो मुझे याद हो गया आयुष स्वस्थ, लेकिन वो कुछ ऐसा स्टेटमेंट उसमें डाल देते हैं कि आप कंफ्यूज हो सकते हैं। तो हमेशा कुछ ऐसे नोट्स बनाया करें, जैसे मैं जो ये अंडरलाइन किया तो इसका मतलब आपको छोटा सा लिख लेना चाहिए। अगर आप पेड ग्रुप मेंबर नहीं है तो थोड़ा सा आपको लिख लेना चाहिए अपनी कॉपी में।
निधि आपके निकट स्कीम, ये ईपीएफओ की स्कीम क्या है basically, ये 2015 में जो भविष्य निधि अदालत नाम से आया था, अब इसको चेंज कर दिया गया है, नाम इसका निधि आपके निकट रख दिया गया है। तो 2015 में इसका नाम जो ये कह सकते हैं प्रोविडेंट फंड कोर्ट थी, इसका नाम निधि आपके निकट रख दिया था। इसी का ये सेकंड फ़ेज़ आया निधि आपके निकट 2.0। इसका उद्देश्य ग्रीवेंस रिड्रेसल और इंफॉर्मेशन एक्सचेंज नेटवर्क क्रिएट करना, क्योंकि ईपीएफओ के बारे में बड़ी यहाँ पे धारणाएँ होती हैं, पैसा कब मिलेगा, कम तो नहीं मिलेगा, ज़्यादा मिलेगा, कोई किसी का कंट्रीब्यूशन ना दबा जाए, ठीक है, अपने एम्प्लॉय का कोई हक ना मार दे, तो इसके लिए इन्फॉर्मेशन यहाँ से प्राप्त की जा सकती है। तलचर फर्टिलाइज़र प्रोजेक्ट ये चर्चा में था क्योंकि तलचर जो प्रस्तावित कोयला गैसीकरण प्रोजेक्ट है जो अक्टूबर 2024 में शुरू होना है, ये भारत का सबसे बड़ा और पहला कोल गैसिफिकेशन प्लांट होगा। इंडिया फ़र्स्ट और लार्जेस्ट कोल गैसिफिकेशन प्लांट यहाँ पे खुलेगा तलचर में। तलचर तलचर ऑलरेडी अपने कोल प्रोडक्शन के लिए प्रसिद्ध है, लेकिन यहाँ पर इंडिया लार्जेस्ट और फर्स्ट कोल गैसिफिकेशन प्लांट लगने वाला है 2024 अक्टूबर तक। उत्तर प्रदेश ग्लोबल सिटी कैंपेन यहाँ पे चलाया गया था। जी ट्वेंटी समिट के पहले सौ दिन उत्तर प्रदेश ग्लोबल सिटी अभियान शुरू कर दिया गया है। छः सौ बासठ नगरीय निकाय जो है उत्तर प्रदेश में उसमें शुरू किया गया है। इनका उद्देश्य है कि राज्य में शहरी राज्य के शहरी क्षेत्रों को वैश्विक मानकों के अनुरूप विकसित करना और ग्लोबल बेस्ट प्रैक्टिसेस को अपनाना। आगे है सहर्ष सहर्ष विशेष शिक्षा कार्यक्रम। ये त्रिपुरा की गवर्नमेंट लाई थी और इन्होंने अगस्त 2022 में इसको पायलट तौर पर शुरू किया था और अपने पूरे राज्य में इसको फैला दिया है। विशेष शिक्षा कार्यक्रम का उद्देश्य बच्चों को खुशी के साथ सीखने और सहानुभूतिपूर्ण विकास की ओर अग्रसर करने की योजना है। Joyful learning basically, empathetic development of children. Hyderabad में पाएगा कब्रों के संरक्षण बहाली के लिए परियोजना या फिर प्रोजेक्ट शुरू किया है United States chargé d'affaires ambassador Beth Jones ने कि पाएगा टॉम्स का रिस्टोरेशन यहाँ पे होगा हैदराबाद में और ये फंड ये करेंगे। हिमाचल प्रदेश ने ओल्ड पेंशन सिस्टम को बहाल कर दिया था। मैंने आपको बताया था कि कांग्रेस समर्थित राज्यों में ओल्ड पेंशन सिस्टम बहाल कर दिया गया है। ब्लाइंडनेस कंट्रोल पॉलिसी, तो राजस्थान पहला ऐसा राज्य बन गया था जो ब्लाइंडनेस कंट्रोल पॉलिसी लाया था, ये ध्यान रखना है आपको। आगे है North India largest floating solar project, भी मैंने बता दिया आपको, चंडीगढ़ में शुरू कर दिया गया है, ठीक है। इसके बाद आ जाते हैं स्कीम्स कैंपेन दिसंबर पर। तो नई चेतना पहल बदलाव की ये इनिशिएटिव था रूरल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री का। इसका जो थीम था या फिर जो मुख्य उद्देश्य था, लिंग आधारित हिंसा के प्रति रूरल वीमेन्स को अवेयर करना। जैसे एग्जाम में हमसे यही सब पूछते हैं, नई चेतना पहल बदलाव की इनिशिएटिव किस बारे में है? Financial development of women, social development of women, to create awareness against gender based violence, या फिर टू प्रमोट कॉटेज इंडस्ट्रीज, ऐसा करके पूछ लेते हैं तो आपको सही पे पहुंचना है। नई चेतना पहल बदलाव की है लिंग आधारित हिंसा के प्रति रूरल वुमेन्स के को जागरूक करना। उसके बाद है safety against violation and exploitation of children, ये save initiative department of social justice और यूनिसेफ का था। अलवर राजस्थान में इसको लॉन्च किया गया था। बेसिक फैसिलिटीज़ यहाँ पे प्रोवाइड कराना लक्ष्य था चिल्ड्रन को जो जिनको सोशल सिक्योरिटीज़ या फिर हेल्थ सिक्योरिटी नहीं मिल पा रही हैं।
सुप्रीम कोर्ट परिसर की एक्सेसिबिलिटी ऑडिट करने के लिए एक समिति बनाई गई थी एस रविंद्र भट्ट की अध्यक्षता में। पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ को के लिए सुप्रीम कोर्ट एक्सेसिबल है या फिर नहीं, इसकी जांच करने के लिए कमेटी बनाई गई थी जस्टिस रविंद्र एस भट्ट की अध्यक्षता में। जस्ट ट्रांजिशन इनिशिएटिव ये साउथ कोरिया और केन्या का इनिशिएटिव था। समावेशी तरीके से प्लास्टिक प्रदूषण को समाप्त करने के लिए जस्ट ट्रांजिशन इनिशिएटिव की घोषणा इन दो देशों ने की थी। तो इनका उद्देश्य है कि प्लास्टिक को फेज आउट तो करना है लेकिन इंक्लूसिव मैनर में, एक्सक्लूसिव मैनर में नहीं, यानी कि जो लोग मतलब प्लास्टिक उद्योग से जुड़े हुए हैं उनको भी कोई बहुत नुकसान ना हो, प्लास्टिक को फेज आउट भी कर सकें, इसके बारे में देखना उद्देश्य है इस ऑर्गेनाइजेशन का या फिर इस इनिशिएटिव का। Just transition initiative plastic pollution को फेज आउट करने के बारे में है, किसका किसका है, साउथ अफ्रीका का, केन्या का। Ministry of micro small and medium enterprises का ये रिहेबिलिटेशन प्रोजेक्ट या रीहैब स्कीम चलती है, सात राज्यों में करीब ये चल रही है, कर्नाटक, महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल, असम, ओडिशा। इसका उद्देश्य है ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कंफ्लिक्ट को रोकना, किस तरीके से एलिफेंट जो है अटैक कर देते हैं कई बार ह्यूमंस पे, तो इसको हनी बीज का उपयोग करके रोकेंगे, मतलब जो है हनी बीज संबंधित आवाज़ निकाली जाती है, हनी बीज से काफ़ी घबराता है एलिफेंट, तो ये जो है अपना जो प्रोटेक्टेड एरियाज है उनको पार ना करें, इस वजह से मधुमक्खियों के छत्तों का उपयोग कई बार किया जाता है, कभी-कभी वैसी साउंड का उपयोग किया जाता है जो मधुमक्खियाँ निकालती हैं रिहैब प्रोजेक्ट के अंतर्गत। आपने देखा होगा कि इस समय कई सारे कॉर्पोरेट टेक ओवर्स होते हैं। कॉर्पोरेट टेक ओवर्स का मतलब है कि फलां कंपनी है, मान लीजिए उसको किसी ने टेक ओवर कर लिया, दूसरी कंपनी है तो उसने टेक ओवर कर लिया किसी को, तो ये जो प्रैक्टिसेस हैं इनको रिव्यू करने के लिए एक कमेटी बनाई गई है। सेबी ने एक कमेटी बनाई है क्योंकि सिक्योरिटी मार्केट को सेबी रेगुलेट करता है भारत में, तो इन्होंने एक कमेटी बनाई है कि ये रिव्यू किया जाए, कोई किसी भी कंपनी का अनएथिकल तरीके से अधिग्रहण ना करे या फिर उसका टेक ओवर ना करे। तो कॉर्पोरेट टेक ओवर्स की जो प्रैक्टिसेस हैं उनके नियमों को और मजबूत करना और व्यवस्थित करने का उद्देश्य है इस कमेटी का। इस कमेटी की अध्यक्षता कौन करेंगे, जो हमारे एग्जाम में पूछे जाने, जाने वाला फैक्ट है, ये करेंगे former chief justice of Punjab and Haryana high court S J Vazifdar. S J Vazifdar की अध्यक्षता में एक कमेटी बनी है जो कॉर्पोरेट टेक ओवर रूल्स को रिव्यू करने वाली है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का है। इसकी अवधि है 2022-23 से लेकर 26-27 तक। 5 करोड़ यहाँ पर लर्नर्स अचीव करने का लक्ष्य है। 5 सालों में नेशनल लिटरेसी और न्यूमरेसी कंपोनेंट जिनमें इनकॉर्पोरेट किया जा सके। न्यूमरेसी कंपोनेंट यानी कि बेसिक मैथ, जोड़ना घटाना, गुणा भाग वगैरह, फाउंडेशन लिटरेसी, पत्र पढ़ पाना, अक्षर पहचान पाना, वाक्य लिख पाना, एटलीस्ट 5 करोड़ ऐसे लर्नर्स क्रिएट करना चाहता है ये N L I P scheme, new India literacy programme. आपके दिमाग में तुरंत कौन चाहिए कि भाई इतनी सारी लिटरेसी प्रोग्राम ऑलरेडी चल रहे हैं, इसका बेनिफिशियरी कौन होगा, क्या स्कूली बच्चे होंगे, क्या कॉलेज स्टूडेंट होंगे? ऑब्वियसली नहीं। इसका ये जो स्कीम है टारगेट कर रही है नॉन लिटरेट पीपल्स को। 15 वर्ष से ऊपर की आयु के निरक्षर लोग जो हैं, नॉन लिटरेट जिनको सरकार कह रही है 15 वर्ष से ऊपर के, तो 15 वर्ष से ऊपर के नॉन लिटरेट्स को इसमें कवर किया जाएगा। स्कूली स्टूडेंट्स को यहाँ पर कवर करने का कोई इरादा नहीं है। यहाँ पर फैक्टर बेनिफिशरीज का स्कूल कॉलेज ना होकर एज है। 15 वर्ष से ऊपर अगर कोई बेसिक फाउंडेशनल लिटरेसी या न्यूमरेसी कंपोनेंट नहीं जानता, यानी कि गिन-, गिनती गिनना पढ़ना लिखना नहीं जानता है, तो उनको टारगेट करेगी स्कीम एन एल I P, नव भारत साक्षरता कार्यक्रम।
आगे बढ़ते हैं हम लोग। Group of friends to promote accountability for crimes against peace keepers. Bharat की वर्तमान अध्यक्षता वाली संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स को यहाँ पे शुरू किया था। भारत ने संयुक्त राष्ट्र के शांति रक्षकों के खिलाफ जो अपराध बढ़ रहे हैं उसकी जवाबदेही के प्रति ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स लॉन्च किया था। तो ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स के सह अध्यक्ष कौन कौन है इंडिया के साथ? India, Bangladesh, Egypt, France, Morocco, Nepal, क्योंकि ये ऐसे कंट्रीज़ हैं जिनके कई सारे पीस कीपर्स विभिन्न कंट्रीज़ में काम कर रहे हैं यूनाइट यूएन मिशंस को लेकर। राज्य की योजनाओं में फ्रेंड्स ऑफ लाइब्रेरी स्कीम ये शुरू की गई थी तमिलनाडु की एजुकेशन मिनिस्ट्री ने। इस पहल से पुस्तकालय में नहीं आ सकने वाले अलग अलग सक्षम व्यक्ति, वरिष्ठ नागरिकों, बच्चों आदियों को अस्पताल में, मतलब जो भी ऐसे व्यक्ति हैं जो पुस्तकालय नहीं आ सकते हैं, तो उनके लिए फ्रेंड्स ऑफ लाइब्रेरी प्रोग्राम शुरू किया गया है व्यक्तिगत रूप से किताबें उपलब्ध कराने के लिए। मेंटल हेल्थ और social care policy Meghalaya cabinet ने जारी की थी और इस तरीके से मेघालय जो है ये पहला ऐसा स्टेट बना था नॉर्थ ईस्ट इंडिया का और कुल मिलाकर थर्ड स्टेट बना था कर्नाटक, केरल के बाद इंडिया में, जिसने अपने राज्य के लोगों के लिए मेंटल हेल्थ और सोशल केयर पॉलिसी जारी की। उसके बाद है मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना, ये गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान की है। इसमें फोकस किया जाएगा उच्च प्राथमिक विद्यालयों, मदरसों, विशेष प्रशिक्षण केंद्रों में एक से आठ तक के बच्चों को दूध वितरण करने के लिए और यूनिफॉर्म देने के लिए। इसके बाद अमर सरकार वेब पोर्टल, ये त्रिपुरा गवर्नमेंट का है, ध्यान रखिएगा, बस इतना काफ़ी है। अरुणोदय स्कीम ये गवर्नमेंट ऑफ असम की है। इसका उद्देश्य है डीबीटी के माध्यम से इतने रुपए प्रोवाइड कराना महिलाओं को। डीबीटी की हम बात करते हैं, डीबीटी जो है किस डेट से शुरू किया गया था ये आप जल्दी से कमेंट करके बताइए। डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र योजना कब शुरू की गई थी, क्या 2014 के बाद या 2014 के पहले? जल्दी से कमेंट करके बताएँ आप। इसके बाद स्कीम्स कैंपेन नवंबर की committee on implementation of uniform civil code, तो गुजरात दूसरा राज्य बन गया था जिसने एक कमेटी सृजित की थी यूसीसी को लागू करने के बारे में समीक्षा करने के लिए। इससे पहले उत्तराखंड एक यूसीसी कमेटी अपने राज्य में जो है बना चुका है। हालांकि अभी गोवा को छोड़कर किसी भी अन्य स्टेट में यूनिफॉर्म सिविल कोड नहीं लागू है, ध्यान रखिएगा। गैम्बिया में आपको अगर याद हो तो कथित तौर पर कुछ बच्चों की मौत मौत हुई थी भारत में बना हुआ सिरप पीने से, कफ सिरप पीने से। तो हरियाणा के सोनीपत स्थित एक कंपनी मेडन फार्मास्यूटिकल है, उसने खांसी की दवा या कफ सिरप बनाया था, उससे कथित तौर पर, ध्यान रखिएगा कथित तौर पर गैम्बिया में कुछ बच्चों की मृत्यु हुई थी। तो इस पूरे मामले की जांच करने के लिए वाई के गुप्ता कमेटी बनाई गई थी, डॉक्टर वाई के गुप्ता कमेटी बनाई गई थी देखने के लिए कि क्या वाकई सिरप से बच्चों का नुकसान हुआ था या फिर नहीं। इसके बाद health insurance advisory committee, health insurance policy for all का टारगेट अचीव करने के लिए, समीक्षा करने के लिए कमेटी बनाई गई थी राकेश जोशी की अध्यक्षता में। Rakesh Joshi committee health insurance advisory committee बनी थी। उसके बाद उच्च शिक्षण संस्थानों के मूल्यांकन और मान्यता प्रक्रिया को सशक्त बनाने हेतु शिक्षा मंत्रालय ने ये एक पैनल बनाया था। पैनल की अध्यक्षता IIT Kanpur board of governors के अध्यक्ष राधा कृष्णन करने वाले थे। महाराष्ट्र ने पहली इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर अपने राज्य में जारी किया। ऐसे मैन्युफैक्चरिंग इलेक्ट्रॉनिक्स क्लस्टर कहाँ कहाँ पे है? नोएडा में है, तिरुपति में है, कर्नाटक में, तमिलनाडु में पहले से काम कर रहा है। महाराष्ट्र का ये पहला ईएमसी होगा, यानी कि महाराष्ट्र का पहला इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर होगा, ये पुणे में खुलेगा, पुणे में।
आगे हम लोग बढ़ेंगे निवेशक दीदी, ये बहुत ज़रूरी है। डाक विभाग के अंतर्गत इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने श्रीनगर में वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा मतलब के संवर्धन के लिए भारत का पहला पानी पर तैरता हुआ वित्तीय शिविर लगाया था। फाइनेंशियल लिटरेसी कैंप लगाया गया था, तैरता हुआ। तैरता मतलब सब लोग तैर नहीं रहे थे, बोट पे ये सब हुआ था। ये था फाइनेंशियल लिटरेसी कैंप लगाया गया था, India first floating financial literacy camp. निवेशक दीदी या महिला डाकिया पहल जो चलती है आईपीपीबी की, इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की, उसके तहत। तो ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। कामेंग हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट ये North Eastern Electric Power Corporation ने अप्रूव कर दिया था और प्रधानमंत्री मोदी जी ने 19 नवंबर 2022 को अरुणाचल प्रदेश में ये योजना जो पूरी हो गई है, इनका इनॉग्रेशन किया था। रन ऑफ द रिवर योजना कामेंग नदी की सहायक नदियों बिशोम और टेंगा नदियों का के प्रवाह का उपयोग करेगी इलेक्ट्रिसिटी सृजन करने में। तो Kameng hydro electric project Arunachal Pradesh में है और ये जो है कामेंग रिवर पर है और बिशोम और टेंगा जो नदियाँ हैं, ठीक है, ब्रह्मपुत्र रिवर सिस्टम की सारी नदियाँ हैं, तो ये इसके रिवर का मतलब वाटर का उपयोग करेगा इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए। इंटरनेशनल ड्रॉट रिजाइलेंस अलायंस ये बीपीएससी में इसके बारे में आया था 68 में, अगर आपको याद हो कि किन कंट्रीज़ का है ये इनिशिएटिव। ये इनिशिएटिव है स्पेन और सेनेगल का जॉइंट, तो जॉइंट इनिशिएटिव है स्पेन और सेनेगल का। इसको अनाउंस किया गया था स्पेन में seventy seven session of UN General Assembly सितंबर 2022 में। ऑफिशियली इसको लॉन्च किया गया था सीओपी 27 में इजिप्ट में। आगे flex fuel strong hybrid electric vehicle परियोजना, ये एक पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया गया है, टोयोटा के द्वारा शुरू किया गया है। इसके अंतर्गत कुछ ऐसे व्हीकल्स बनाए जा सकेंगे भारत में जो कि पेट्रोल से भी चलेंगे, 20 से 100 परसेंट इथेनॉल ब्लेंडेड पेट्रोल से चल सकेंगे और इलेक्ट्रिक पावर से भी चल सकेंगे। तो ये हाइब्रिड है, मतलब सभी तरीके की टेक्नोलॉजी इसमें होगी, पेट्रोल से भी चलेगी, इथेनॉल मिश्रित पेट्रोल से भी चलेगी और इलेक्ट्रिक पावर से भी चलेगी। अभी किसने शुरू किया है प्रोजेक्ट? टोयोटा के साथ मिलकर के शुरू किया है, ध्यान रखिएगा। ऑपरेशन गरुड़ ये सीबीआई ने चलाया था, सीबीआई ने चलाया था इंटरपोल और नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के साथ मिलकर के, जिससे इंडियन ओशन रीजन में जो लीगल ड्रग्स की स्मगलिंग है उसको कॉम्बैट की जा सके। Indonesia just energy transition partnership Indonesia की गवर्नमेंट ने और इंटरनेशनल पार्टनर्स ग्रुप जिसमें ये सारे देश आते हैं, UK, Germany, France, European Union, Canada, Italy, Norway, Denmark, America, Japan, इन्होंने शुरू किया है। इनका उद्देश्य ये है कि ये उभरती अर्थव्यवस्थाओं के यानी कि विकासशील देशों को, डेवलपिंग कंट्रीज़ को जीवाश्म ईंधन पर निर्भरता से नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों की ओर ट्रांजिशन करने में हेल्प करेंगे। ठीक है, ये है उद्देश्य Indonesia just energy transition partnership. आगे बढ़ेंगे हम लोग, सभी के लिए football initiative, football for all initiative, ये हमने आपको बताया। ये वैसे तो UNICEF all India football federation शिक्षा मंत्रालय का है, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ ओडिशा ने भी इसको इनकॉर्पोरेट कर लिया है सबसे पहले, जिसे फुटबॉल को स्कूल में प्रमोट किया जा सके, फुटबॉल खेल को। स्वदेश दर्शन स्कीम जो आई थी 2014-15 में, अब इसका सेकंड फेज आ चुका है, Swadesh Darshan 2.0, vocal for local इसकी थीम है अब की बार, और इस और उद्देश्य है गंतव्य पर्यटन को पूर्व रूप में लाना, यानी कि ब्रिंगिंग डेस्टिनेशन टूरिज्म बैक।
आगे हम लोग बढ़ते हैं global shield against climate risk initiative. G seven countries और वल्नरेबल ट्वेंटी या V twenty summits, V twenty countries ने इसको शुरू किया है, global shield against climate risk initiative. नवंबर 2022 में जो सी ओ पी ट्वेंटी सेवन हुआ था वहाँ पर इसको अनाउंस किया था जी सेवन कंट्रीज और वी ट्वेंटी कंट्रीज ने। इनका उद्देश्य है कि बाढ़, सूखे, तूफान जैसी घटनाओं के बाद पूर्व व्यवस्थित बीमा और आपदा सुरक्षा निधि प्रदान करना, जो ऐसे खतरों से देश प्रभावित हो सकते हैं उन्हें, जैसे Pakistan, Ghana, Bangladesh, Costa Rica, Fiji, Philippines, Senegal और जलवायु आपदा से पीड़ित देशों का वित्त पोषण जी सेवन ये करेंगे। ग्लोबल शील्ड इनिशिएटिव के तहत धन से वित्त पोषण करेंगे ऐसे देशों का जो क्लाइमेट हिट है या फिर क्लाइमेट से संबंधित डिजास्टर्स को अनुभव करते हैं। इसके बाद satellite index based agricultural produce insurance policy H D F C Ergo ने शुरू की थी। ये अपनी तरीके का एक ऐसा इंश्योरेंस सोल्यूशन था जिससे रियल टाइम जो रिस्क है उसको मापा जा सकता था, रियल टाइम रिस्क असेसमेंट किया जा सकता था, जो कि बहुत डिफिकल्ट होता है। इसमें सैटेलाइट बेस्ड इंडेक्स का पता लगा करके फार्म में कितना रिस्क है ये कैलकुलेट कर सकते थे H D F C Ergo वाले, उसके हिसाब से आपको पॉलिसी मिल जाती। नेशनल बायो एनर्जी प्रोग्राम, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ministry of new and renewable energy ने कहा था ये हमारा जो एग्जिस्टिंग प्रोग्राम है ये जारी रहेगा 2025-26 तक। India infrastructure project development fund scheme इसको रीवैम्प किया इस सरकार ने। 3 नवंबर 2022 को कहा है कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप परियोजनाओं में के डेवलपमेंट में जो लोग आ, कह सकते हैं जो कंसल्टेंट्स लगे हुए हैं उनका कॉस्ट ऑफ ट्रांजैक्शन निकाला जा सके, financial assistance to meet the cost of transaction consultants engaged in the development of private public partnership project. Private public partnership project के निर्माण में जो कंसल्टेंट्स अपनी राय मशवरा दे रहे हैं उनका जो कॉस्ट आता है उसको बियर करने के लिए India infrastructure project development fund योजना को रिवैम्प किया गया है और इसके लिए जो, जो 3 साल के अवधि के लिए इस कोर्स को रिवैम्प किया गया है। डेढ़ सौ करोड़ रुपए यहाँ पे रखे गए इसके लिए, केवल उन लोगों को फंड करने के लिए जो लोग इस तरीके की स्कीम्स के बारे में विचार कर रहे हैं या फिर अपनी सलाह देंगे। सी ओ पी ट्वेंटी सेवन में विभिन्न प्रकार के इवेंट होते हैं, जैसे भारतीय पवेलियन वहाँ पे गया था तो उन्होंने in our life time campaign शुरू किया। पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय यूएनडीपी के अंतर्गत जो नेचुरल हिस्ट्री म्यूजियम है या प्राकृतिक इतिहास के राष्ट्रीय संग्रहालय national museum for natural history ने शुरू किया 18 से 23 वर्ष की आयु के युवाओं के लिए पर्यावरण अनुकूल और सस्टेनेबल लाइफस्टाइल का संदेशवाहक बनने के लिए प्रोत्साहित करने की प्रक्रिया है। यानी कि 18 से 23 वर्ष के यूथ जो हैं लाइफ को प्रमोट करें, लाइफस्टाइल फॉर द एनवायरनमेंट के मैसेंजर्स बने, इसके गाइड बने और इसको प्रमोट करने वाले व्यक्ति यूथ बने 18 से 23 वर्ष के। तो उसके बाद है कि तेलंगाना के रामगुंडम में पचानवे सौ करोड़ रुपए की परियोजनाओं का शिलान्यास पीएम मोदी जी ने किया था। तो रामगुंडम में एक उर्वरक संयंत्र राष्ट्र को समर्पित कर दिया गया है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर भी एक उर्वरक संयंत्र है। Committee constituted to reform MNREGA, MG NREGA पर विचार करने के लिए, इस पर रिफॉर्म सजेस्ट करने के लिए कमेटी बनाई गई है, इसको हेड करेंगे श्री अमरजीत सिन्हा। अमरजीत सिन्हा कमेटी संबंधित है एमजी नरेगा रिफॉर्म से संबंधित।
इसके बाद अक्टूबर मंथ में हमार बेटी हमार मान अभियान गवर्नमेंट ऑफ छत्तीसगढ़ ने लाया था, बेटियों को सुरक्षित सशक्त बनाने के लिए एक हेल्पलाइन नंबर भी स्टेट में जारी की गई थी। Mahatma Gandhi rural industrial park scheme R I P A ये गवर्नमेंट ऑफ छत्तीसगढ़ लाई थी। दो हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट हिमाचल प्रदेश में पीएम मोदी जी ने चंबा में, हिमाचल प्रदेश के चंबा में इनका शिलान्यास किया था। ये चंजू या फिर Chhanju hydro electric project Ravi basin की सिउल नदी पर, ठीक है, चंजू थर्ड हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है। साथ ही प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना का थर्ड फेज का भी शुभारंभ यहाँ पर हुआ है। प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना ये कब आया था सबसे पहले आप जल्दी से कमेंट करके बताइए। ये आपके ऑप्शन हैं ए बी सी डी। प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना सबसे पहले कब जारी की गई थी, जल्दी से कमेंट करके बताएंगे आप। संपत्ति पर कर माफी योजना समृद्धि स्कीम ये दिल्ली गवर्नमेंट की थी। श्रेष्ठा जी प्रोजेक्ट के बारे में बात कर लें तो system reform advanced for transformed health achievement in Gujarat, ये गुजरात की स्कीम थी जिसपे वर्ल्ड बैंक सहयोग करने वाला है करीब साढ़े तीन सौ मिलियन डॉलर का। सारस प्रोजेक्ट ये शुरू किया गया था इजरायली एम्बेसी के एक और ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा और यहाँ के एक ऑर्गेनाइजेशन जिसका नाम है खुशी उसके द्वारा। तो हम लोग कह सकते हैं कि गाज़ियाबाद में अर्थला में एक सैनिटरी पैड मैन्युफैक्चरिंग यूनिट खोला गया है जिससे विमेन को लो कॉस्ट पर सैनिटरी पैड अवेयर दिलाया जा सके और सैनिटरी हेल्थ के प्रति अवेयर किया जा सके। तो सारस प्रोजेक्ट के अंतर्गत सैनिटरी पैड मैन्युफैक्चरिंग यूनिट कहाँ पर लगाया गया है? अर्थला, गाजियाबाद, उत्तर प्रदेश में। युवा 2.0, युवा वन स्कीम और युवा 2.0 दोनों स्कीम किसके लिए हैं? युवा लेखकों के लिए हैं। बडिंग हमारे जो राइटर्स हैं उनको प्रमोट करने के लिए स्कीम है युवा। स्कीम को अनाउंस किया गया था 2 अक्टूबर 2022 को। इसका एम क्या है? युवा और नवोदित लेखकों को प्रशिक्षित करने हेतु इसको शुरू किया गया है। जिन राइटर्स की रचना यहाँ पे चुनी जाती है उनके काम को पब्लिश करने की जिम्मेदारी सरकार लेती है। पिछहत्तर लेखकों का चयन यहाँ पर एक कंपटीशन के माध्यम से किया जाएगा, जिनकी राइटिंग अच्छी मानी जाएगी उनको, उनकी बुक को पब्लिश करने में हेल्प करेगा मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। आगे काशी तमिल संगम संगमम कार्यक्रम मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने चलाया था। वाराणसी में इसको आयोजित किया गया था 16 से 20 नवंबर को। आईआईटी मद्रास और बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी इसके नॉलेज पार्टनर्स बने थे। फिट इंडिया फ्रीडम रन 2 अक्टूबर 2022 से शुरू होकर के 31 अक्टूबर तक चलना था। अनुराग ठाकुर ने इसको शुरू किया था। फिट इंडिया के राजदूत रिपुदम रिपुदम बेवली हैं, ठीक है। आगे वंदे मातरम इनिशिएटिव महाराष्ट्र महाराष्ट्र गवर्नमेंट का था, तो फ़ोन जब महाराष्ट्र के एम्प्लॉय उठाएंगे तो वंदे मातरम बोलेंगे हेलो की जगह, ये ऐसा आया था। Operation Seva, operation dignity, operation Nanhe Farishte, operation Jeevan Raksha, operation Matru Shakti, ये सभी जो इनिशिएटिव है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज के हैं, ठीक है। उसके बाद प्रधानमंत्री एक उर्वरक एक राष्ट्र एक उर्वरक योजना, one nation one fertiliser project शुरू किया था ministry of chemicals and fertilisers के अधीन 17 अक्टूबर 2022 को। तो एक एक ई मैगजीन इंडियन फर्टिलाइजर्स को लेकर इंडियन एज भी जारी की गई थी। तो कंपनियों ने जो है शुरुआत में एक यूरिया बैग लॉन्च किया गया है जो ब्रांड भारत के तहत सेल किया जाएगा। तो वन नेशन वन फर्टिलाइजर के अंतर्गत ब्रांड भारत नाम से फर्टिलाइजर सेल किए जाएंगे, जैसे अभी एक यूरिया बैग शुरू किया गया है भारत नाम से।
लुहनू बिलासपुर में कई सारे प्रोजेक्ट का शिलान्यास पीएम मोदी जी ने किया था, जैसे कि medical device park Nalagarh, AIIMS Bilaspur और government hydro engineering college Bandla, इसका उद्घाटन किया था। तो जिन सारी जगहों के बारे में हमने बात की है सब कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में, ध्यान रखिएगा। इसके बाद Telemanas initiative ministry of health and family welfare ने इसको शुरू किया बेंगलुरु में वर्चुअल माध्यम से। इसका उद्देश्य है कि हर स्टेट या यूटी में कम से कम एक टेलीमानस प्रकोष्ठ या टेलीमानस सेल डेवलप किया जाएगा, जिससे लोगों को मेंटल हेल्थ सर्विसेज प्रोवाइड की जा सकें। एक्सीलेंट मिशन स्कूल स्कीम ये शुरू किया गया था। एक्सीलेंट मिशन स्कूल स्कीम ये गुजरात में शुरू किया गया था। पीएम डिवाइन स्कीम आपको पता है ये नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के लिए है, ministry of development of north eastern region से संबंधित ये है। फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन की जो अवधि बची हुई है दो हज़ार बाईस तेईस से पच्चीस छब्बीस तक, तब तक ये स्कीम चलेगी। अब इसके मुख्य उद्देश्य क्या है इसको नोट कर लीजिए। Funding infrastructure inclusively in the spirit of PM Gati Shakti, support social development projects, enabling livelihood related to youth and women to fill the growth gap in various sector. तो ये ध्यान रखिएगा। मिशन लाइफ हमने आपको बताया, लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट, ये पीएम मोदी जी ने कॉइन किया था टर्म नवंबर 2021 में ग्लासगो सी ओ पी 26 में, ठीक है, ये अभी भी चल रहा है। इसके बाद सितंबर में देखेंगे प्रधानमंत्री जन धन योजना ने आठ वर्ष पूरे कर लिए थे, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है आपको। इसके बाद सी सी आर एस का स्पार्क कार्यक्रम, students programme for Ayurvedic research केन, ये है स्पार्क। तो जो छात्र आयुर्वेद में अध्ययन करना चाहते हैं उनको फेलोशिप basically प्रदान की जाएगी पचास हज़ार रुपये तक की, ये है यहाँ पे स्कीम। आगे है पीएम श्री स्कीम, ये स्कीम टीचर्स डे के दिन शुरू की गई थी पाँच सितंबर 2022 को। इस योजना के तहत चौदह हज़ार पाँच सौ पीएम श्री स्कूल्स खोले जाएंगे। नई शिक्षा नीति, न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो 2020 की है उसकी तर्ज पे। बाकी यूपी परिवार कल्याण कार्ड स्कीम, वैसे हम उत्तर प्रदेश स्पेशल में आपको बताएंगे करंट अफेयर में, बारह डिजिट का एक फैमिली वेलफेयर कार्ड बनेगा और जिन परिवारों को किसी कारण से नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट में नहीं कवर किया जा सका है या फिर उन्हें किसी भी कारण से अन्य सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम के लाभ नहीं मिल रहे हैं तो उनको ये लाभ प्रोवाइड कराया जाएगा यूपी परिवार कल्याण कार्ड स्कीम के तहत। फिर चीफ मिनिस्टर उद्यमान उदयमान खिलाड़ी उन्नयन योजना, ये गवर्नमेंट ऑफ उत्तराखंड की थी, नेशनल स्पोर्ट्स डे के दिन इसको जारी किया गया था उत्तराखंड ने। Indira Gandhi urban employment guarantee scheme, जैसे रूरल एम्प्लॉयमेंट गारंटी स्कीम है वैसे ही urban employment guarantee scheme Rajasthan सरकार ने शुरू की थी। इसके बाद अटल पेंशन योजना में बताया गया था, जो कि योजना 9 मई 2015 को शुरू की गई थी। 1 अक्टूबर 2022 के बाद कोई भी दाता, आयकर दाता इसमें शामिल होने के पात्र नहीं होगा, ये आया था update. Prime minister TB free India campaign, ये 9 सितंबर 2022 को शुरू किया गया था और निक्षय पोर्टल का भी यहाँ पर शुभारंभ किया गया था।
एक इनिशिएटिव लिया गया था कि टीबी रोगियों को उनके बैंक खाते में डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के थ्रू पाँच सौ रुपये की वित्तीय सुविधा उनके इलाज के लिए प्रदान की जाएगी टीबी फ्री इंडिया कैंपेन के अंतर्गत। सेतु कार्यक्रम जो है, यानी कि supporting entrepreneurs in transformation of upskilling programme, supporting entrepreneurs in transformation and upskilling programme इसका फुल फॉर्म है। इंडियन स्टार्टअप्स को अमेरिकन इन्वेस्टर्स के थ्रू कनेक्ट के साथ कनेक्ट करने का ये प्रोग्राम है, सेतु प्रोग्राम। उसके बाद skill certification assessment for leather employee app, ये स्केल ऐप शुरू किया गया था चमड़ा उद्योग के कौशल के सीखने के मूल्यांकन रोजगार की जरूरतों को पूरा करने के लिए। तो लेदर सेक्टर के एम्प्लॉयज़ की लर्निंग, स्किलिंग, असेसमेंट, एम्प्लॉयमेंट को ध्यान में रख करके स्केल ऐप बनाया गया था, जारी किया गया था। किरीट पारिक कमेटी आपको पता है, बीपीएससी में भी इसके बारे में पूछा गया और भी कि इस कमेटी का उद्देश्य है एग्जिस्टिंग गैस प्राइस फार्मूला का रिव्यू करना। 2004 में भी जब बढ़ती हुई तेल कीमतों का सामना कर रहा था देश, तब भी किरीट पारिक की अध्यक्षता में कमेटी बनाई गई थी। इसके बाद नेशनल लॉजिस्टिक्स पॉलिसी ये 2022 में जारी की गई है। इसका लक्ष्य है कि रसद लागत को अपने सकल घरेलू उत्पाद के तेरह से चौदह प्रतिशत से कम कर रहा है। Maitri super thermal power project ये बागेरहाट बांग्लादेश में शुरू किया गया है। बांग्लादेश में प्रोजेक्ट बना जरूर है, लेकिन इसमें जो है सहयोग किसका किया गया है, भारत हैवी इलेक्ट्रिक्स लिमिटेड का। मैत्री जो चलती है भारत और बांग्लादेश की, उसके तहत उसके तहत भारत हैवी इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड ने ये Maitri super thermal power project Bangladesh को बना करके दिया है। 1320 मेगावाट इसकी क्षमता होगी। इसके बाद ओशियन सेलिंग एक्सपीडिशन ये गोवा से शुरू किया गया था, ज़्यादा ज़रूरी अब नहीं है। मिशन शक्ति स्कीम आपको पता है कि इसके दो कार्यक्रम है, दो कार्यक्रम कौन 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 से, संबल और शक्ति, ये ध्यान रखिएगा, ये दो सब स्कीम्स हैं। एक अप्रैल 2022 से शुरू होते हुए फाइनेंस कमीशन का पीरियड जब एंड होगा पच्चीस छब्बीस में, तब तक स्कीम चलेगी mission Shakti. Committee for development developing a right to repair comprehensive draft, right to repair का पॉलिसी का एक कॉम्प्रिहेंसिव ड्राफ्ट तैयार करने के लिए निधि खरे की अध्यक्षता में कमेटी बनाई गई है। अब जानते हैं कि बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट आते हैं जिसके लिए आईफोन बहुत बदनाम है, मैकबुक बदनाम है कि थर्ड पार्टी रिपेयर उनका नहीं होता है। मतलब जहाँ से आपने खरीदा सर्विस सेंटर से वही रिपेयर करके देंगे और आप उसमें कुछ भी अगर छेड़छाड़ करते हैं तो वारंटी भी नल एंड वाइड हो जाती है। तो ऐसा विक्रेता ना करें जिससे कंज्यूमर्स को परेशानी ना हो। इसके लिए एक ड्राफ्ट तैयार किया जा रहा है जिससे थर्ड पार्टी रिपेयर्स को इनेबल किया जा सके। कोई भी प्रोप्राइटरी चीज़ें या प्रोप्राइटरी पुल टैब्स वगैरह ना लगाएं प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरर अपने प्रोडक्ट्स में, जिससे थर्ड पार्टी रिपेयर हो सके। और ऐसा करने से क्या होगा कि कंजम्पशन ऑफ प्रोजेक्ट प्रोडक्ट्स घटेगा और ई वेस्ट रिड्यूस होगा। मतलब अगर आपका फ़ोन ख़राब हो जाता है और वो बन नहीं पाता, बहुत महंगे में बनता है एप्पल के द्वारा, तो आप सोचते हैं चलो नया ले लें, तो जो पुराना फ़ोन होता है वो ई वेस्ट में कन्वर्ट हो जाता है। तो इसके लिए राइट टू रिपेयर का कॉम्प्रिहेंसिव ड्राफ्ट बनाने के लिए निधि खरे की अध्यक्षता में कमेटी बनेगी। भुज में विभिन्न प्रकार की योजनाओं का शुभारंभ किया था पीएम मोदी जी ने। वीर बाल स्मारक, सरदार सरोवर परियोजना की कच्छ नहर शाखा, क्षेत्रीय विज्ञान केंद्र Bhuj, Bhuj to substation Nakhatrana और सरहद डेयरी का नया स्वचालित दूध प्रसंस्करण plant, Baba Saheb Ambedkar convention centre.
तो आगे बढ़ते हैं हम लोग, आदि आदर्श ग्राम योजना, जो स्कीम चलती थी special central assistance for tribal sub plan, इसको अब मॉडिफाई कर दिया गया, अब इसका नाम है प्रधानमंत्री आदि आदर्श ग्राम योजना। पेस्ट कंट्रोल स्कीम ये गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश ने यह चलाई थी पाँच साल के लिए, ठीक है, कीट नियंत्रण की योजना है। अब बिरसा मुंडा स्वरोजगार योजना ये मध्य प्रदेश कैबिनेट की है। बिरसा मुंडा का नाम सुनते ही झारखंड नहीं लगा दीजिएगा, ये स्कीम जो है किसकी है, मध्य प्रदेश की है, ध्यान रखना है आपको। आगे है भारत बांग्लादेश पाइपलाइन मैत्री परियोजना, ये हमने आपको बताया ये चालू हो चुकी है। ग्रीन हाइड्रोजन मोबिलिटी प्रोग्राम, इसकी समाप्ति पर लेह और आसपास की जगहों में पाँच फ्यूल सेल बसों का संचालन शुरू किया गया था। प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना 2021-22 के दौरान मछली उत्पादन इतना हो गया था, एक सौ इकसठ दशमलव आठ सात लाख टन का हो गया था। और ये जो है प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना का उद्देश्य क्या है, वो होता है फिश प्रोडक्शन को बढ़ाना। आगे third Indian international security expo, ये दिल्ली में हुआ था। Doctor Bhimrao Ambedkar Rajasthan Dalit enterprise promotion scheme ये चलाई गई थी राजस्थान में। Clear skies for tomorrow campaign ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का था। सिनेमा टूरिज्म पॉलिसी ये जारी की थी गुजरात की गवर्नमेंट ने अपने वहाँ पे, कुछ खास नहीं ज़्यादा इसमें। इसके बाद नेशनल न्यूट्रिशन मंथ, ये आपको पता है कि देश में न्यूट्रिशन मंथ पोषण माह मनाया जाता है सितंबर में, तो योगी आदित्यनाथ जी ने दो बुक रिलीज़ की थी प्रदेश में इस पोषण माह के दौरान, सक्षम और सशक्त आंगनवाड़ी। इसके बाद अगस्त में देख लेते हैं मंकी पॉक्स वायरस की के लिए वी के पॉल की अध्यक्षता में एक टास्क फोर्स का गठन किया गया था। मंकी पॉक्स वायरस काफ़ी स्प्रेड हो रहा था, तो वी के पॉल टास्क फोर्स बनाई गई थी उसकी समीक्षा करने के लिए। Smile at the rate seventy five initiative जो सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्रालय का है, इसका मुख्य उद्देश्य क्या है, भिक्षावृत्ति को समाप्त करना। म्युनिसिपल क्षेत्रों में जो भिक्षावृत्ति की व्यापकता है इसको समाप्त करने का उद्देश्य है स्माइल 75 इनिशिएटिव के तहत। चिराग स्कीम गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा की थी, इसके तहत आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के छात्र छात्राओं को ये अच्छे स्कूल में दाखिला दिलाने को लेकर ये आई थी chief minister equal education relief assistant grant Chirag scheme. Mission Bhumiputra scheme government of Assam की थी, इसमें इन्होंने कहा था कि डिजिटल प्रमाण पत्र, डिजिटल जाति प्रमाण पत्र जारी किए जाएंगे वहाँ के लोगों को, जो आसानी से ऑनलाइन ऑथेंटिकेट भी किए जा सकते हैं। Chief minister micro finance initiative ये नागालैंड में शुरू किया गया था, कोहिमा में, अगस्त 2022 में। चेनाब रेलवे जो चेनाब रेलवे ब्रिज जो बन रहा है, जो कि सबसे ऊंचा केबल स्टेट ब्रिज होगा पूरे विश्व का, वर्ल्ड्स हाईएस्ट ब्रिज, ये जो है अभी जल्द इसका इनॉग्रेशन होने वाला है विद इन वन टू months, तो हम देखेंगे इसको। और इसे एग्जाम में पूछा जा चुका है कि किस नदी के ऊपर देश का सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज बनने जा रहा है, तो चेनाब रिवर पर। उड़ान स्कीम के बारे में आया था कि 21 अक्टूबर 2016 को शुरू की गई थी और 27 अप्रैल 2017 को पहली उड़ान लॉन्च की गई थी उड़ान स्कीम के तहत। इसके पाँच वर्ष पूरे हो गए थे।
इसके बाद इंटरनेशनल बुलियन एक्सचेंज लॉन्च किया गया था। गांधीनगर, गुजरात के गिफ्ट सिटी में भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय bullion exchange India international bullion exchange शुरू किया गया था। भारत का प्रथम विश्व का तीसरा अंतर्राष्ट्रीय बुलियन एक्सचेंज ये गिफ्ट सिटी गुजरात में शुरू किया गया था। प्रधानमंत्री आवास योजना में कहा गया था कि पहले इसकी डेडलाइन 31 मार्च 2022 थी, अब इसकी डेडलाइन बढ़ा करके 31 दिसंबर 2024 कर दी गई है। 31 दिसंबर 2024 तक भी लोग प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ ले सकते हैं। वन नेशन वन फर्टिलाइजर के अंतर्गत ब्रांड भारत के तहत ही सभी उर्वरक बेचे जाएंगे, हमने आपको बताया। और उर्वरक सब्सिडी योजना का नाम बदलकर प्रधानमंत्री जन उर्वरक परियोजना इसका नाम कर दिया गया है। मुख्यमंत्री नगर सृजन योजना ये गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश की है। इसके बाद I P D M S two point zero, pharma सही दाम two point zero, ministry of chemicals and ministry of chemicals और फर्टिलाइजर्स ने शुरू किया था इसको, जिससे फार्मेसी प्रोडक्ट्स जो है सही दाम पर बेचे जा सकें और लोग सही दाम का पता लगा सकें। जुलाई में हम देख लेते हैं जरूरी वाले India forum for nature based solutions, इसको लॉन्च किया गया था। इलेवेंथ वर्ल्ड अर्बन फोरम जो कि पोलैंड में हुआ था, वहाँ पे इंडिया का nature based solution forum launch किया गया था। आगे बढ़ते हैं, काशी यात्रा स्कीम गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका ने शुरू किया था कि जो भी कर्नाटक वासी वाराणसी यानी काशी की यात्रा करना चाहते हैं उसको सरकार सब्सिडी प्रदान करेगी। सब्सिडी क्या बाकायदा नगद यहाँ पे प्रदान करने की बात कही गई थी, पाँच हज़ार रुपये कर्नाटक सरकार काशी यात्रियों को प्रदान करने वाली थी। ये पूछा भी गया था पीटी के पेपर में। ऑपरेशन नार्कोस रेलवे मंत्रालय का था, नार्कोस नाम से पता चल रहा है। इसमें एक ऑल इंडिया ऑपरेशन चलाया गया था मादक पदार्थों को सीज करने के लिए, साइकोट्रॉपिक और नारकोटिक सब्सटेंसेस के खिलाफ ये ऑपरेशन नार्कोस चलाया गया था। National strategy for sustainable tourism and responsible traveller campaign ministry of tourism ने चलाया था। मिशन वात्सल्य स्कीम एक बार देख लीजिए। मिशन वात्सल्य 1 अप्रैल 2022 से लागू होनी थी। 2009-2010 से पहले मंत्रालय के अंतर्गत तीन योजनाएं चलती थी। ये है programme for juvenile justice for children, integrated development for street children, scheme for assistance to homes of children, शिशु गृह जिसको बोलते हैं। तीनों स्कीम को इनकॉर्पोरेट किया गया, कर दिया गया है अब एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम में, मतलब कर दिया गया था। एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम इसकी बना गई थी, बना दी गई थी इंटीग्रेटेड चाइल्ड प्रोटेक्शन स्कीम, उसी में तीनों योजनाएं समाहित हो गई थी। अब इंटीग्रेटेड चाइल्ड प्रोटेक्शन स्कीम को रिनेम कर दिया गया है, अब इसको कह दिया गया है चाइल्ड प्रोटेक्शन सर्विसेज, ठीक है, चाइल्ड प्रोटेक्शन सर्विसेज कर दिया गया था 2017 में। अब इसी चाइल्ड प्रोटेक्शन सर्विसेज को मिशन वात्सल्य कहा जाएगा। तो ये पूरी हमने आपको डिटेल बता दी। 2009-2010 से ये तीन चलती थी, फिर इनको कहा जाने लगा इंटीग्रेटेड चाइल्ड प्रोटेक्शन स्कीम 2009-2010 के बाद से, और इसको बाल सेवा योजना कहा जाने लगा 2017 से। अब इसका नाम बदल करके हो गया है मिशन वात्सल्य। पुरानी स्कीम से जो नई स्कीम निकलती है वो ज़रूरी होती है, इसे ध्यान रखिएगा इसको। ये पूरा लिखा हुआ है, आप नोट कर सकते हैं, बल्कि नोट नहीं करना है, सिर्फ ध्यान में रखिएगा कि 2009 से पहले कौन सी स्कीम चलती थी, ठीक है, फिर 2017 में इसका नाम क्या रखा गया, बाल सेवा योजना रखा गया, और अब इसका नाम है मिशन वात्सल्य।
आगे जून मंथ में मुख्यमंत्री मितान योजना गवर्नमेंट ऑफ छत्तीसगढ़ की। डिलीवरी ऑफ गवर्नमेंट सर्विसेज जैसे इनकम सर्टिफिकेट, डोमिसाइल सर्टिफिकेट आदि के लिए स्टेट में शुरू की गई थी। माँ तुझे प्रणाम स्कीम ये गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश की स्कीम है, इसको रीलॉन्च किया गया है। पहले स्कीम आई थी 2013 में वहाँ पे। Shreshtha scheme, scheme for residential education for students in high school in targeted areas, ministry of social justice and empowerment ने शुरू किया था। करीब 3000 छात्रों को एक प्रवेश परीक्षा के माध्यम से, जो कि अनुसूचित जाति के छात्र होंगे, उन्हें कह सकते हैं कि आवासीय स्कूलों में, सीबीएसई स्कूलों में दाखिला दिया जाएगा। ये स्कीम थी कुल मिलाकर। आगे हम लोग बढ़ते हैं first private train under Bharat Gaurav. Bharat Gaurav की कई सारी ट्रेनें आ चुकी हैं। पहली ट्रेन भारत गौरव ट्रेन शुरू की गई थी, first private train under Bharat Gaurav scheme 14 June 2022 को ये शुरू की गई थी दक्ष-, दक्षिणी रेलवे क्षेत्र द्वारा कोयम्बटूर तमिलनाडु से शिरडी महाराष्ट्र के लिए। ये पहली भारत गौरव प्राइवेट ट्रेन थी, ध्यान रखिएगा। बालिका पंचायत इनिशिएटिव ये गवर्नमेंट ऑफ गुजरात का है। एक कह सकते हैं इन्होंने, इन्होंने इनिशिएटिव लिया था यंग गर्ल्स को पंचायत में इनकॉर्पोरेट करने के लिए। 20 साल की उम्र की भारती करवा नवगठित बालिका पंचायत की पहली सरपंच बनी थी वहाँ पे। काफ़ी न्यूज़ में आया था तो देख सकते हैं एक बार। निपुण इनिशिएटिव जो है दो हैं। निपुण इनिशिएटिव एजुकेशन से एसोसिएटेड है, एक ministry of housing and urban affairs लाया है। National initiative for promoting upskilling of Nirman workers, ये थी, ये स्कीम है ministry of housing and urban affairs की, जून में आई थी 2022 में। निर्माण श्रमिकों के कौशल विकास के संवर्धन हेतु ये राष्ट्रीय पहल है, ध्यान रखिएगा। एक निपुण चलती है टीचर्स के अपग्रेडेशन के लिए, वो अलग है। अग्निपथ स्कीम के बारे में आप ज़्यादातर चीज़ें जानते हैं, ठीक है। पहले बैच को इंडियन एयर फोर्सेस में इंडक्ट किया जाएगा, आपको पता है। और काफ़ी यहाँ पे बवाल भी हुआ था, तो इसमें एज लिमिट भी इंक्रीज़ की गई थी। पहले बैच को आयु सीमा में छूट भी दी गई थी, ठीक है। तो ये सब आप जानते हैं। हर घर दस्तक अभियान ये बीपीएससी में पूछा गया था, हालांकि अब नहीं पूछा जाएगा, कोविड वगैरह से ज़्यादा पूछे जाने की उम्मीद नहीं है। हर घर दस्तक कैंपेन सबसे पहला नवंबर 2021 में शुरू किया गया था, ये सेकंड शुरू किया गया था, ये देखने के लिए कि सभी पात्र लाभार्थियों को का पूर्ण टी-, कोविड टीकाकरण किया जा चुका है या फिर नहीं। One nation one ration card योजना में शामिल होने वाला आखिरी राज्य भारत का बना था असम, ध्यान रखिएगा। One nation one ration card scheme में जो आखिरी राज्य शामिल हुआ था जून 2022 में, वो था असम।